बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel star shine club. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे, हंसते मुस्कुराते होंगे। तो जी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ रोल की recipe, spring roll कह लें, पैटी कह लें, समोसा बाइट कह लें, जिसको हम छोटी छोटी समोसियाँ कहते हैं ना, वो बहुत यमी बने थे, मज़े के बने थे और आसानी के साथ बन जाते हैं। एक ही बैटर के साथ आप तीनों तरीके से बना सकते हैं। जी जी सिंपली मैंने यहाँ पर तकरीबन आधा किलो उबले हुए आलू लिए। इसमें मैंने दो चॉप्ड हरी मिर्चें डाली, एक मीडियम साइज़ का मैंने प्याज जो है वो फाइनली चॉप कर लिया था। हरा धनिया जो है वो मैं इसमें चॉप किया हुआ थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ, तकरीबन दो खाने के चम्मच। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली ऐड करें। और ये थोड़ी सी मैंने जो है चिली फ्लेक्स ऐड की है और थोड़ी सी मैंने जो है वो रेड पेपर ऐड की है, लाल मिर्चें शामिल की हैं। इनको अच्छी तरह से हम जो है वो मिक्स करेंगे। बच्चों को बहुत पसंद आते हैं, बच्चों को आप बना कर दें, स्कूल्स ओपन हो रहे हैं तो आप लंच बॉक्स में बच्चों को बना कर दे सकते हैं, टी टाइम में आप चाय के साथ इसको ले सकते हैं। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया। ये थोड़ा सा मेरे पास कीमे का मिक्सचर पड़ा हुआ है, कीमा उसमें शिमला मिर्च और गाजरें जो है और बंद गोभी डालकर वो बैटर बनाया था। तो घर में कुछ भी पड़ा हो, कीमा पड़ा हो, चिकन पड़ा हो, आप कुछ भी इसमें ऐड कर दें। तो आप अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लें। जिस तरह के भी आपको आपके घर वाले बच्चे पसंद करते हैं, रोल पसंद करते हैं, समोसा बाइट पसंद करते हैं या पैटी जो रस पॉकेट जो होती है वो पसंद करते हैं, तो मैं आपको तीनों तरीके से बता बनाना बता रही हूँ। आपके घर में जैसे भी पसंद किया जाता है आप वैसे बना लें, इन, इनको बनाकर फ्रीज़ कर लें। तो ये मैंने रोल पट्टी ली है बाज़ार वाली, आप चाहें तो घर में भी बना सकते हैं, आसानी से घर में बन जाती है। और साइड पर जो है वो थोड़ा सा आटा और पानी मिक्स करके वो लई सी बनाकर उसके साथ आप इसको ग्रीस कर लें साइडों से, तो ये बड़े अच्छे से जो है वो फिलअप हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं और खुलते भी नहीं हैं। बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आते हैं। और सबसे बड़ी बात, आप इसे बनाकर फ्रीज़ कर लें और बच्चों को लंच बॉक्स में दें। टी टाइम में आप इंजॉय करें। कोई अचानक से गेस्ट आ जाता है, बने पड़े हों तो आप चाय के साथ बनाकर सर्व कर सकते हैं। तो ये छोटी मांडा बट्टियाँ जो होती हैं समोसा बाइट वाली, वो वाली मैंने ली हैं। इनको दो लेकर आप इस तरह से जो है वो पॉकेट बना सकते हैं, समोसा पॉकेट। ये भी शेप बड़ी अच्छी लगती है, बच्चों को, बड़ों को, सबको पसंद आती है। आपको जो भी ज़्यादा इजी लगे, जो भी पसंद करते हैं घर वाले, उस तरीके से आप बना सकते हैं। तो ये जी मैं समोसा बाइट बना रही हूँ, जिसको हम आम समोसी, छोटी समोसियाँ भी कहते हैं ना, ये वो इस तरह से आप बनाएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती ख़यालात का इजहार ज़रूर करें।
मैंने जो है वो आपको तीनों तरीक़ों से बनाना बता दिया है, तो आप किसी भी तरीके को फॉलो कर सकते हैं। घर में कोई भी बैटर पड़ा हो आप आलूओं में इसको मिक्स करके तो इस तरह से बनाकर फ्रीज़ कर लें। और ये मांडा पट्टी जो है बाज़ार से मिल जाती है, इसीलिए किसी भी बेकरी से अवेलेबल होती है। तो आप इसको बना के फ्राई करें, अचानक से गेस्ट आ जाए तो सिंपली आपने जी फ्रीज़ की हुई निकालनी है, ऑयल गरम करना है और उनको फ्राई कर लेना है और सर्व करना है। तो जी ये छोटे छोटे हमारे समोसा बाइट्स जो हैं रेडी हो गई हैं। आप पार्टीज़ में इनको यूज़ करते हैं, इफ्तार पार्टी में, डिनर पार्टी में, घर में कोई भी छोटा मोटा फंक्शन हो आप बनाकर फ्रीज़ कर लें और आसानी से निकाल कर इनको फ्राई करें और सर्व करें। तो ये समोसा पॉकेट रेडी हो रही है। इनको जब आप फ्रीज़ करके निकालेंगे तो इनको फ्राई करते हुए ऑयल ना तो ज़्यादा गर्म होना चाहिए और ना ही कम गर्म, मीडियम जो है वो ऑयल होना चाहिए, क्योंकि वो हम फ्रीज़र से निकाल कर एकदम से उसको पाँच दस मिनट आप रेस्ट देंगे तो वो ठंडी ठंडी होंगी। तो ऑयल में अगर आप डालेंगे तो वो ऑयल और ज़्यादा ठंडा हो जाएगा। अगर मी तो मीडियम पे आप उसको रखेंगे और बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो फ़ौरन से बाहर वाली लेयर जो है मांडा पट्टी की वो जल जाएगी। तो ये बहुत मज़े के बनते हैं, आप इसे ज़रूर ट्राई करें एक मरतबा और फिर हमें फ़ीडबैक दें कि आपको ये कैसी लगी। जी तो झटपट से ये सारे जो हैं हमने फ्राई कर लिए हैं और बहुत ही टेस्टी और यम्मी बने थे, सबको बहुत पसंद आए थे। इनकी लुकिंग भी देखें, ऐसे लगता है जैसे बाज़ार से मंगवाएं। आप कोई भी इसमें बैटर यूज़ कर सकते हैं, सेम आप मेथड को फॉलो करें और इस तरह से बनाएं तो सबको बहुत पसंद आएंगे। वीडियो को आपने लाइक कर दिया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट मज़ीद किसी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।